Hello friends, welcome to our YouTube channel anime parasite. आज मैं आपके सामने Luoyang एनिमे सीरीज को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। गाइस, हाल ही में मैंने शूलिंग जी को कंप्लीट किया है, आप उसे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ग्रेट डॉक्टर मिस नाइन के जैसे ही आगे के एपिसोड आते हैं मैं उसे भी एक्सप्लेन कर दूंगी। हमारे चैनल एनिमे पैरासाइट को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बिना देरी के चलते हैं अपने मेन टॉपिक पर। शुरुआत के सीन में हमें Luoyang सिटी का व्यू दिखाया जाता है। एक आदमी शराब के नशे में दिख रहा है। उस ड्रंक मैन को दूसरा आदमी संभालते हुए पूछता है, सर आप कहाँ जा रहे हैं? रिप्लाई देता है, मैं अपने लिए फेयर लेडी ढूंढने जा रहा हूँ। सर्वेंट बोलता है, सर ये सच में बहुत अच्छा पोयम है, मैं श्योर हूँ इम्पेरियल एग्जामिनेशन में आप जरूर पास होंगे। ये सुनकर वो आदमी हंसने लगता है। हमें स्क्रीन पर एक मास्क पहने लड़की को दिखाया जा रहा है जो कि पोयम गा रही होती है। उस ड्रंक मैन का ध्यान उस पर जाता है। वो उस लड़की के पास आकर उसे देखने की कोशिश करता है। अपना फेस छुपाते हुए बोलती है, मैं बदसूरत हूँ सर, मैं आपको डराना नहीं चाहती। उसे अपना फेस नहीं देखने देती है। वो आदमी कहता है, मिस शर्माओ मत, तुम Luoyang में किसी से भी पूछ सकती हो, मैं एक ब्यूटीफुल लेडी से आसानी से नहीं डरता, मैं यहाँ तुम्हें कंपनी देने के लिए हूँ। जैसे ही उसकी तरफ झपटता है वो लड़की मूव हो जाती है, जिस वजह से वो ड्रंक मैन नीचे गिर जाता है। कहता है, मिस मुझे डोज मत करो, सर्द रात है और तुमने पतले कपड़े पहने हैं, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें गर्म रखूंगा। वो लड़की स्वीटली वे में जवाब देती है, सर आपको अपना ध्यान रखना चाहिए, क्या आपको अभी चोट लगी है? जैसे ही वो आदमी उसके पास जाने लगता है, सर्वेंट पकड़ते हुए कहता है, वो आधी रात में अकेले ही घूम रही है, कुछ तो सही नहीं है। सर क्या आपने फॉक्स स्पिरिट र्यूमर के बारे में सुना है? मैंने सुना है कि वो फॉक्स स्पिरिट ब्यूटीफुल लेडी में ट्रांसफॉर्म हो सकती है। उसने उन यंग स्कूलर्स को मार डाला जो इम्पेरियल एग्जामिनेशन देना चाहते थे। मैंने तो ये भी सुना है वो फॉक्स स्पिरिट ट्रांसफॉर्म होने के बाद हमेशा अपने हाथों में लालटेन रखती है। जैसा कि हम देख सकते हैं उस गर्ल के हाथों में भी लालटेन होता है। आगे सर्वेंट बताता है और उसकी कोई परछाई भी नहीं है। वो लड़की जोरों से हंसते हुए पीछे टर्न होती है। वे लोग काफी ज्यादा डरे हुए लग रहे थे। सीन यहीं पर कट होता है। नेक्स्ट सीन में हमें Luoyang के वांगुई हाउस को दिखाया जा रहा है। बोट पर काफी सारे लोग दिख रहे हैं। एक लड़का सिटी को देखकर बोलता है, वाह ये कितना ब्यूटीफुल है, ये सच में बहुत ही बड़ी सिटी है। सभी लोग सिटी में एंटर कर जाते हैं। उस लड़के को देखकर दो लड़कियां मजाक उड़ाते हुए बोलती हैं, देखो तो वो पागल लगता है। वो लड़का अपना फेस कवर करके बोलता है, ना बुरा देखो ना बुरा सुनो। शाम हो जाती है। एक जगह पर आकर बोलता है, मुझे लगता है मैं खो गया हूँ। उसे वहाँ पर वही दोनों बंदे दिखाई देते हैं। उन्हें डरा हुआ देखकर पूछता है, क्या बात है? वे दोनों सामने की तरफ देखकर डर रहे होते हैं। वो लेडी बोलती है, यहाँ पर एक और यंग मैन आया है। वो लड़का चौंकते हुए पीछे देखता है। वो लड़की उनके करीब आ जाती है, पूछती है, क्या तुम्हें पोएम्स लिखना पसंद है? वो लड़का डर की वजह से बाथरूम कर देता है। अगले सीन में मार्केट में इंपीरियल गार्ड्स का जनरल यूचीजू अपने सोल्जर्स के साथ आता है। एक छोटी बच्ची पूछती है, घोड़े पर वो कौन है? ओल्ड मैन बताता है, गोल्डन आर्मोर वाला आदमी जनरल यूची है। उसने काउंटलेस वॉर्स को जीता है। इंपीरियल गार्ड्स को फॉक्स स्पिरिट को पकड़ने का ऑर्डर दिया गया है। बच्ची रिप्लाई देती है, ऐसा लगता है कि हर मैजेस्टी ने भी फॉक्स स्पिरिट को लेकर र्यूमर को सुना है। ओल्ड मैन जवाब देता है, बिल्कुल, वो कैसे फॉक्स स्पिरिट के द्वारा लोगों को नुकसान पहुंचाने दे सकते हैं। एक सोल्जर जनरल को आकर बताता है, फॉक्स स्पिरिट दिखाई दी। जनरल गार्ड्स के साथ लोगों के बीच से ही जाने लगता है। छोटी बच्ची के हाथ का ब्रेड उछल जाता है, जिसे कोई पकड़ते हुए दिखाई दे रहा है। वो लड़की एंग्री होकर कहती है, ये गार्ड्स बहुत ही रूड है। वो लड़का उनका केक खाने लगता है। वो बच्ची चिल्लाते हुए कहती है, वो केक होंगी का है, उसे वापस दो। होंगी उसे रोकते हुए बोलती है, भूखा है, उसे ले लेने दो। वो लड़का उन्हें थैंक्स कहता है, पूछता है, क्या मैं तुम्हारा फायर क्रैकर्स ले सकता हूँ? नेक्स्ट सीन में जनरल यूची अपने सोल्जर्स के साथ उस जगह पर पहुँच जाता है। जनरल कहता है, एजेंट हान बुक पवेलियन भी इसमें कैसे इन्वॉल्व है? क्या हर मैजेस्टी को मुझ पर भरोसा नहीं है? एजेंट जवाब देता है, जनरल आप चिंता मत करिए, हर मैजेस्टी बस जल्द से जल्द उस फॉक्स स्पिरिट को पकड़ना चाहते हैं और र्यूमर को खत्म करना चाहते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ ऑब्जर्व करने के लिए हूँ। जनरल यूची वहाँ मौजूद बंदे से पूछता है, फॉक्स कहाँ है? वो सर्वेंट रिप्लाई देता है, मैं नहीं जानता, जब मैं जागा तो मेरे मास्टर मिसिंग थे। एजेंट बोलता है, इस मंथ ये चौतीसवां स्कॉलर है जो कि लापता हुआ है। इंफॉर्मेशन के मुताबिक वे सभी रात को अकेले चलते समय लापता हो गए थे। जवाब देता है, जरूरत नहीं है, मैं पहले से ही जानता हूँ, वो फॉक्स स्पिरिट ज्यादा दूर तक नहीं गया होगा, पूरे कैपिटल में उसे ढूंढो। अचानक से कौवों को बोलते देख एजेंट कहता है, बिना रीजन के कौवा ऐसा नहीं करता है। वे सभी साउथ मार्केट की तरफ जा रहे हैं। जनरल सोल्जर्स को साउथ मार्केट में ढूंढने को बोलता है। उन्हें जाते देखकर होंगी बोलती है, गार्ड्स फॉक्स स्पिरिट के पीछे हैं, मैं भी देखना चाहती हूँ। लियू, अगर तुम डरी हुई हो तो घर जाओ। लियू जवाब देती है, नहीं, मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी। दोनों फॉलो करने लगती है। वहीं जनरल के जाने के बाद एजेंट को उस लड़के के सामान में इंपीरियल एग्जामिनेशन का नोट मिलता है। स्मेल करते हुए बोलता है, ये ड्रीम हर्ब की तरह स्मेल कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ एक घर के ऊपर हमें लड़की दिखाई दे रही है, उसका नाम लियांग लियांग होता है। ये डेनरेट्स की लीडर होती है। लियांग नीचे उतरकर रोड पर बैठे एक आदमी से बोलती है, माय लॉर्ड, फॉक्स उम्मीद के मुताबिक यहाँ जा रहे हैं। वो आदमी जवाब देता है, उम्मीद के हिसाब से इंपीरियल गार्ड्स हर जगह पेट्रोल पर हैं, यहाँ भी। डेजेनरेट्स को छुप कर फॉक्स का वेट करने को बोलता है। कहता है, उसे भागने मत देना।
अगले सीन में हमें वो फॉक्स स्पिरिट गर्ल भागती हुई दिखाई दे रही है। उसके सामने एक आदमी आकर खड़ा हो जाता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इसका नाम बू माओपिंग होता है। ये जस्टिस डिपार्टमेंट का डिप्टी मिनिस्टर है। बू कहता है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम एक लेडी हो या फॉक्स, तुम मुझे उन स्कूलर्स को सेफली सौंप दोगी तो मैं तुम्हें गेटो में जाने के लिए अलाउ करूंगा, तुम्हारी लाइफ भी बच सकती है। रिप्लाई देती है, मुझे डार्क गेटो में रहना पसंद नहीं है, मुझे यंग मैन के साथ पोएम सुनना और मून लाइट में मस्ती करना पसंद है। बू एक बार फिर स्कूलर्स के बारे में पूछता है। जवाब देती है, मैं नहीं बताऊंगी। कहता है, मरो। इसके बाद वो तलवार के साथ उस पर अटैक कर देता है। वो फॉक्स स्पिरिट बहुत ही इजीली वे में डोज कर रही होती है। उसके हर एक अटैक को वो स्पिरिट बड़े ही ग्रेसफुल तरीके से हैंडल करती हुई दिखाई दे रही है। एक छत से दूसरे छत पर जाने लगती है। वो उसके पीछे जाकर पकड़ लेता है। अचानक से वो स्पिरिट गायब हो जाती है। वो खुद को एक अंधेरी सी जगह पर पाता है। बोलता है, जो मैं देख रहा हूँ क्या सच है? मैं कैसे इससे निकल सकता हूँ? सोचो। उसे नीचे लालटेन रखा हुआ दिखाई देता है। जैसे ही वो लालटेन उठाता है, ऊपर की तरफ कई सारे लालटेन जलने लगते हैं। उसके दोनों तरफ एक लाइन में लालटेन जलते हुए दिखाई देते हैं। एक एक करके लालटेन उसके ऊपर अटैक करने लगते हैं। वो सभी लालटेन को अपनी तलवार से तोड़ रहा होता है। एक साथ कई सारे लालटेन मिलकर उस पर हमला कर रहे होते हैं। वो सबको डिस्ट्रॉय कर देता है। अचानक से एक एक करके सभी लालटेन उसके बॉडी पर आकर चिपक जाते हैं। सीन यहीं पर कट होता है। जनरल को रास्ते में डेजेनरेट्स के मेंबर्स मिल जाते हैं। ली यांग से बू मॉपिंग के बारे में पूछता है। बताती है, लॉर्ड बू फॉक्स के साथ फाइट कर रहे हैं। वे बात कर ही रहे थे कि फॉक्स स्पिरिट एक घर की छत से उनके सामने आती है। जनरल उसे देखकर तेजी के साथ फॉक्स स्पिरिट की तरफ जाता है। वो स्पिरिट उसके फ्लैग के सपोर्ट से ऊपर चलने लगती है। वहाँ पर पिंक कलर का धुआं फैल जाता है। जनरल खुद को एक डार्क रेड से जगह पर पाता है। वहाँ पर बारिश भी हो रही थी। उसके सामने वेपन लेकर एक जायंट सा क्रिएचर खड़ा था। वो क्रिएचर उस पर हमला करता है। जनरल उसके अटैक से किसी तरह खुद को बचा रहा होता है। तलवार के सपोर्ट से जनरल जायंट क्रिएचर के बॉडी पर चढ़कर हमला करने लगता है। क्रिएचर उसे हाथों से पकड़कर दूर फेंक देता है। जनरल उसके आंखों में अपने वेपन से अटैक करके नीचे गिरा देता है। कुछ ही पल बाद वो क्रिएचर फिर से खड़ा होकर अटैक कर देता है। जनरल उसके साथ पूरी हिम्मत से फाइट करता हुआ दिखाई देता है। वहीं यहाँ पर सभी लोगों को पिंक धुआं दिखाई दे रहा था। लियांग कहती है, मैं जाकर चेक करती हूँ। सोल्जर रोकते हुए बोलता है, जनरल ने वेट करने का ऑर्डर दिया है। उस पिंक धुएं के अंदर से फॉक्स स्पिरिट बाहर आती है। सभी अटेंशन के पोजीशन में आ जाते हैं। बोलती है, और कौन ट्राई करना चाहता है? दूसरी तरफ से एक लड़का कहता है, फॉक्स स्पिरिट इतना भी एरोगेंट मत बनो। इस लड़के का नाम पी कुन होता है। पी उसके ऊपर क्रैकर्स को फेंकता है। इसके बाद अपने वेपन से उस पे एम करता है। यहाँ पर हमें वो दिख रहा है। उस धुएं से जनरल भी बाहर आ रहा था।
एजेंट उन्हें कहता है, इसे मारो मत, अभी तक इसने स्कूलर्स के बारे में नहीं बताया है। वो तीनों एक साथ अटैक करने जाते हैं। फॉक्स ऊपर की तरफ जंप करके छत पर चली जाती है। उस लड़के को थैंक्स बोलकर जाने लगती है। लड़का कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। वहीं दूसरी तरफ बू और जनरल के बीच हाथापाई होने लगती है। दरअसल वे दोनों उस लड़के के द्वारा फेंके गए नेट में फंसे थे। उनके जाने के बाद लियांग बू से कहती है, उस लड़के ने जिस ट्रैप का यूज किया था मैंने ऐसा पहले कभी नहीं देखा है। होंगी और लियू उन्हें छुप कर देख रही होती है। एजेंट उन्हें बोलता है, बिली मेंशन और लियू मेंशन तुम्हें ढूंढ रहे हैं। उन्हें घर छोड़ने चला जाता है। दूसरी तरफ वो लड़का उस फॉक्स स्पिरिट को फॉलो करता हुआ दिखाई देता है। वो फॉक्स स्पिरिट को चकमा देकर चली जाती है। वहीं ली नीचे जमीन पर गिर जाता है। नेक्स्ट सीन में ली मार्केट में उसे ढूंढते हुए आता है। जमीन पर फॉक्स स्पिरिट का मास्क पड़ा हुआ उसे दिखाई देता है। बहुत सारे लोग एक लेडी का नाम बुला रहे थे, मिस यिंग बाहर आओ। दरअसल वहाँ पर सर्कस शो चल रहा होता है। उस भीड़ में पी एक लड़की को देखता है कि कहीं यही तो फॉक्स स्पिरिट नहीं है। उस शो में मिस यिंग स्टेज पर आती है। हमें यिंग को स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। यिंग एक मैजिशियन होती है। पी उसे देखकर पहचान जाता है और मन में बोलता है, इविल फॉक्स तुम यहाँ पर हो। अगर आपको मेरा ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है इस वीडियो पर लाइक एंड comment करें। साथ ही हमारे चैनल एनिमे पैरासाइट को सब्सक्राइब जरूर कर ले। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।